दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICMR national institute of virology की तरफ से वेरियस डिसिप्लिन के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोजीशन पर वैकेंसी है। अगर हम बात करें आपकी एलिजिबल ब्रांचों की, तो यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। आपकी डायरेक्ट भर्ती है, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि Civil इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Indian Council of Medical Research, National Institute of Virology, Pune, Maharashtra की तरफ से 30 दिसंबर को जारी किया गया है और ये रहा आपका एडवर्टीजमेंट नंबर। इनकी तरफ से अलग-अलग पोजीशंस के लिए आपकी वैकेंसी निकाली गई है। और अगर हम बात करें एनआईवी की, तो ये Ministry of Health and Family Welfare में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइजेज है। बेसिकली इनकी तरफ से कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जॉब निकाली गई है। अब बात कर लेते हैं आपकी किस पोस्ट के लिए वैकेंसी रहेगी, एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपसे यहाँ पर क्या मांगी गई है, कितना आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, पे लेवल आपका क्या रहेगा और अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी क्या रहने वाली है। तो सबसे पहली पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए। बात कर लेते हैं आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने फर्स्ट क्लास में बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में और इसी के साथ आपके पास मिनिमम थ्री ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है in relevant field in any reputed organisation में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है किसी भी कंस्ट्रक्शन या फिर मेंटेनेंस ऑफ बायोसेफ्टी लैब का, तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस मिलेगा। अब बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो सैलरी यहाँ पर आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ मिलने वाली है और अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी फोर्टी ईयर रहेगी। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। और नेक्स्ट पोस्ट भी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग से और मिनिमम आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। डिजायरेबल में करके दिया है अगर आपका एक्सपीरियंस कंस्ट्रक्शन या फिर मेंटेनेंस ऑफ बायोसेफ्टी लैब का है तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस मिलेगा। सैलरी यहाँ पर भी आपकी सेम है, यानी सैलरी यहाँ पर आपको पचास हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगी और अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी फोर्टी ईयर रहने वाली है।
और अगली पोस्ट यहाँ पर आपकी नॉन टेक के लिए रहने वाली है। तो जो भी दोस्त हमारे इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों रखा गया है। सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, इसके बाद में आपको उसका प्रिंट आउट लेना है। आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं वो सारे आपको सेल्फ टेस्ट करने हैं और आपको भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। जो भी आपका स्पीड पोस्ट है, कोरियर, वो आपका पहुंच जाना चाहिए 19 जनवरी से पहले। और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके एज रिलैक्सेशन के बारे में। तो एज रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से मिल जाएगा। जैसे एस सी एस टी को 5 साल का, ओबीसी को 3 साल का और पीडब्ल्यूबीडी और एक्स सर्विसमैन को 10 साल का। बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर रहेगा। जो भी दोस्त हमारे यहाँ पर फॉर्म ऑनलाइन करेंगे उसी के हिसाब से यहाँ पर आपको शॉर्टलिस्ट करके इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में और आपके पास मिनिमम 3 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका थैंक यू, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Civil इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।